क्या देव एलियन थे और उनके साथ साथ क्या असुर भी एलियन थे? अगर हम कह रहे कि अलग लोक से आए, लोक का शायद इंग्लिश ट्रांसलेशन प्लेन होता है और ये माना जाता है कि हम भूलोक में रहते हैं।
हम्म। जी।
तो जब हम भूलोक की बातें कर रहे हैं तो क्या भूलोक सिर्फ हमारी धरती है, हमारा सोलर सिस्टम है, या हमारा पूरा नोन यूनिवर्स है?
हम्म।
जैसे एस्ट्रोफिजिसिस्ट सभी नोन यूनिवर्स के बारे में बातें करते हैं, तो अ, ये भी बताते हैं कि नोन यूनिवर्स के कुछ लिमिट्स है और उस लिमिट्स के बाहर क्या है हमें पता नहीं, और ये फिजिक्स से प्रूवन है।
जी। नहीं पता। जी।
तो भूलोक मतलब ये नोन यूनिवर्स या भूलोक मतलब सिर्फ धरती?
आ, देखिए एक इस बात से एक बात याद आई है, मैं पहले आपको वो टच करते हुए हम आपकी आपके सवाल पर।
जी। Sure sure sure.
वेस्टर्न कंट्रीज में जिस पहले आदमी ने बोला था ना कि अर्थ इज राउंड, उसको फांसी पे टांग दिया था। ये फैक्ट है, नाम मुझे ध्यान नहीं है पर मिल जाएगा कि ये अगेंस्ट द क्राइस्ट बात कर रहा है। जब ये वहाँ किया जा रहा था ना, उस समय भी हम यहाँ पे ज्योग्राफी को भूगोल ही कहते थे। भू मतलब लैंड और गोल मतलब गोल। तो हमको उस समय भी पता था, एंशियंट साइंस बोल लीजिए जो भी बोल लीजिए, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जो लोग भी इसको mythology मानते हैं उसका और साइंस का बहुत करीबी ताल्लुक है, हम उस पर आएंगे।
Okay. जी जी।
पर कमिंग टू आपके सवाल को कि क्या ये अलग अलग प्लैनेट्स में रहते हैं, जी ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्वेश्चन है। और आप इसको ऐसे सोचिए कि अब हम लोग धीरे धीरे एडवांस होते जा रहे हैं, हम मून पहुंच गए, हम मार्स पहुंच गए, और अब हम और आगे जाने की तैयारी में। एक दिन ऐसा आएगा ना, मतलब आज से 500 साल पहले, 200 साल पहले कोई सोच नहीं सकता था कि हम मून तक पहुंच जाएंगे। हम पहुंच गए, मून तक पहुंच गए, मार्स तो दूर है, नहीं पहुंच, हम पहुंच गए।
हम्म।
आज हमको लगता है कि जहां हम नहीं पहुंच पाएंगे, जस्ट इमेजिन कि एक दिन एक स्पेसशिप अर्थ से निकलता है और वो किसी ऐसे प्लैनेट में लैंड करता है जहां हैबिटेट है, किसी अलग तरीके के जीव हैं लेकिन हैं, और they have brains, they can understand, they might not be knowing our language, हमारा लैंग्वेज नहीं। हम किसी तरीके से अगर उनको ये समझाएंगे कि हम कहाँ से आए, तो हम दो तीन चीज़ें बोलेंगे। हम बोलेंगे कि हम पृथ्वी से आए हैं, अर्थ से आए हैं, ठीक है, और वो ध्यान से देखेंगे कि हम दिखते कैसे, हम चलते कैसे। और फिर जब हम वापस, अब हम आए हैं और अगर वो हमारा नुकसान नहीं कर रहे हैं तो हम उनको कुछ तो देंगे, चाहे हम अपने स्पेसशिप से निकाल के उनको कुछ चिप्स का पैकेट ही दे दें, पर कुछ तो देंगे, है ना।
हम्म।
वो उनके लिए पहली बार देखी हुई कोई नई चीज़ होगी। और उसके बाद हम वापस उसी स्पेसशिप में बैठेंगे, क्योंकि हम ग्रेविटेशनल फोर्स तो सीख चुके हैं, और हम निकल के वापस अर्थ आ जाएंगे। रोज़ रोज़ तो उस प्लैनेट नहीं जा सकते, और उस प्लैनेट का टाइम अलग चल रहा होगा, हमारा अलग चल रहा है, ब्रह्मा का अलग चल रहा है, है ना, डिवाइन युगाज अलग हैं, ह्यूमन युगाज अलग हैं।
अब जब हम वापस लौट आए हैं तो उस प्लैनेट में जब इवोल्यूशन होगा, जब उस जनरेशन में और लोग next to next to next generation आएगा, वो भी तो दीवार पे ऐसी चीज़ें बना देंगे ना।
हम्म।
और उनके लिए भगवान कहाँ से आए थे पता है? उनके लिए भगवान अर्थ से आए थे। तो भगवान ऊपर से आए थे, भगवान पृथ्वी नाम, तो हमारे लिए स्वर्ग वर्ड जो है वो शायद उनके लिए वर्ड पृथ्वी बन जाएगा।
हम्म। और स्वर्ग वर्ड भी सब्जेक्टिव होता है।
सब्जेक्टिव होता है।
हम्म।
अभी हो सकता है कि एक गॉड जो वेस्टर्न साइड में उतरे होंगे उन लोगों को समझ में आया हेवन, क्योंकि हम उनकी लैंग्वेज नहीं बोलते थे, और वही हमको समझ में आया स्वर्ग, और वही किसी और को समझ में आया जन्नत, लेकिन ये है एक ही प्लैनेट।
हम्म। हम्म।
तो वहीं से फिर वो बात निकलती कि ऑल गॉड्स आर वन, भगवान एक ही है।
हम्म। हम्म।
तो हाँ, ये बहुत ज़्यादा इसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है आने वाले समय में कि।